सुप्रीम कोर्ट ने संभल जामा मस्जिद विवाद पर महत्वपूर्ण निर्देश जारी करते हुए निचली अदालत को इस मामले की सुनवाई से रोक दिया है। साथ ही कोर्ट ने प्रशासन को कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए सख्त कदम उठाने की हिदायत दी है। सुप्रीम कोर्ट ने याचिकाकर्ता को इलाहाबाद हाई कोर्ट में अपील करने को कहा और स्पष्ट किया कि आगे की कार्रवाई हाई कोर्ट के निर्देशों के तहत ही होगी। यह मामला तब सामने आया जब मस्जिद प्रबंधन समिति ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर ट्रायल कोर्ट के 19 नवंबर के आदेश को चुनौती दी। इस आदेश में एडवोकेट कमिश्नर द्वारा मस्जिद का सर्वेक्षण कराने का निर्देश दिया गया था। मुख्य न्यायाधीश संजीव खन्ना और न्यायमूर्ति संजय कुमार की पीठ ने याचिकाकर्ता से पूछा कि उन्होंने यह मामला सीधे हाई कोर्ट में क्यों नहीं उठाया। पीठ ने कहा कि यह उचित मंच पर सुना जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने निचली अदालत के फैसले को अस्थायी रूप से रोकते हुए कहा कि मामले में कुछ आपत्तियां हैं और अब इसे उच्च न्यायालय में सुना जाएगा। साथ ही हाई कोर्ट को निर्देश दिया गया कि याचिका दायर होने के तीन दिनों के भीतर इस पर सुनवाई की जाए। यह विवाद तब शुरू हुआ जब हिंदू पक्ष ने ट्रायल कोर्ट में याचिका दायर कर दावा किया कि संभल की जामा मस्जिद एक मंदिर को तोड़कर बनाई गई है। हिंदू पक्ष ने कहा कि इस स्थल पर हरिहर मंदिर था, जिसे 1526 में मुगल शासक बाबर ने ध्वस्त कर मस्जिद का निर्माण कराया। इस दावे के आधार पर ट्रायल कोर्ट ने मस्जिद का सर्वे कराने का आदेश दिया, जिसके बाद 24 नवंबर को हिंसा भड़क गई। इस हिंसा में चार लोगों की मौत हो गई और कई घायल हुए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जिस तरह जल्दबाजी में ट्रायल कोर्ट ने सर्वेक्षण का आदेश दिया, उसने स्थानीय लोगों में असंतोष और शक पैदा किया, जिसके कारण वे विरोध में सड़कों पर उतरे। हिंसा के दौरान पुलिस फायरिंग में मासूम नागरिकों की मौत हुई। मस्जिद प्रबंधन समिति का प्रतिनिधित्व वरिष्ठ वकील हुजैफा अहमदी ने किया, जबकि हिंदू पक्ष का प्रतिनिधित्व वकील विष्णु शंकर ने किया। सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश से उम्मीद है कि मामले की निष्पक्ष और संवेदनशील सुनवाई होगी और क्षेत्र में शांति स्थापित की जा सकेगी।